Hello friends, study with Krishna channel में एक बार आपका फिर स्वागत है। आज के इस चैप्टर में हम बात करेंगे राइट टू फ्रीडम, स्वतंत्रता का अधिकार। स्वतंत्रता का अधिकार हमारे संविधान में भाग तीन में आर्टिकल 19 से लेकर के आर्टिकल 22, 22 तक दिया गया है, जिसमें आर्टिकल 19, आर्टिकल 20, आर्टिकल 21, 21 ए और 22 इतने अधिकारों को शामिल किया गया है। तो इसको हम डिस्कस करेंगे और सबसे पहले हम शुरू करेंगे आर्टिकल 19 से। आर्टिकल 19 जो है वो स्वतंत्रता का अधिकार का ये पहला आर्टिकल है, आर्टिकल 19, जिसमें वर्तमान में छह प्रकार की स्वतंत्रताएँ दी गई हैं। तो चलिए सबसे पहले हम बात करें आर्टिकल 19 पे। आर्टिकल 19, आर्टिकल 19 को जो हेडिंग दी गई है वो है स्वतंत्रता का अधिकार, और इसमें वर्तमान में छह प्रकार की स्वतंत्रताएँ हैं। आर्टिकल 19 में छह स्वतंत्रताएँ, छह स्वतंत्रताएँ दी गई हैं। अब यहाँ पे एक बात आप ये ध्यान करें कि मूल संविधान में जब हमारा संविधान लागू हुआ था उस समय आर्टिकल 19 में सात स्वतंत्रताएँ हुआ करती थी और उसमें एक स्वतंत्रता थी संपत्ति का अर्जन, उसका प्रबंधन और उसको बेचना, यानी संपत्ति रखना, अर्जित करना, उसको संभाल के रखना और उसे बेचना इत्यादि की जो शक्ति थी, संपत्ति संबंधी अधिकार, उसको हटा दिया गया चवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के द्वारा। तो उसके बाद में इस आर्टिकल में छह स्वतंत्रताएँ बचती हैं। तो यहाँ पर आप लिखें कि मूल संविधान में सात स्वतंत्रताएँ थीं, मूल संविधान में सात थीं। तो कब हटाई गई अगली? जो चवालीसवां संविधान संशोधन था, संशोधन 1978, इसके द्वारा आर्टिकल 19 एक एफ, एफ की जो संपत्ति की स्वतंत्रता थी, संपत्ति का अधिकार, इसको हटा दिया गया, हटा दिया गया। तो इसको हटा करके कहाँ ले गया? क्या बिल्कुल इसको समाप्त कर दिया गया या अब भी ये संपत्ति का अधिकार जो है वो हमारे संविधान में है? तो बिल्कुल है, इसको फंडामेंटल राइट से हटा दिया गया। ये कहाँ था? ये आर्टिकल 19 के क्लास वन के सब क्लास एफ में था। एफ में अभी हम A B C D E F G तक है इसमें, तो एफ नंबर में ये संपत्ति का अधिकार दिया गया था। इसमें कहा गया था कि कोई व्यक्ति जो है वो संपत्ति का अर्जन कर सकता है, उसको सुरक्षित रख सकता है और उसको बेच सकता है, यानी उसको बेय भी कर सकता है। तो इस अधिकार को मौलिक अधिकार से हटा दिया गया और इसको जो है एक आर्टिकल भाग 12 में, देखिए भाग 12 में बारह में आर्टिकल नंबर 300 ए में रखा गया है इसको। ये भी आपसे पूछा जा सकता है कि संपत्ति के अधिकार को हटा करके, संपत्ति का अधिकार एक दूसरे आर्टिकल में भी था, उसमें भी हम चर्चा करेंगे, दोनों जगह से हटा दिया गया, आर्टिकल 31 में भी था, तो वहाँ से भी हटा करके इसको जो है आर्टिकल नंबर 300 ए में रखा गया है। और अब वर्तमान में ये क्या है, ये संवैधानिक अधिकार बन गया है। केवल जो है संवैधानिक अधिकार है, ये संवैधानिक अधिकार, अब ये मूल अधिकार नहीं रह गया है। संवैधानिक अधिकार के अंतर्गत ही मूल अधिकार है, लेकिन मूल अधिकारों को कुछ विशेष सुरक्षा मिली हुई है कि मूल अधिकारों के उल्लंघन होने पर आप सीधे सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं आर्टिकल 35 के तहत, लेकिन संवैधानिक अधिकारों के उल्लंघन होने पर आप सीधे सुप्रीम कोर्ट नहीं जा सकते हैं। तो इसको हटा दिया गया है। तो अब कितनी बची? छह स्वतंत्रताएं बचती हैं। तो सबसे पहले हम उन छह स्वतंत्रताओं को दर्ज कर लेते हैं, ये छह स्वतंत्रताएं कौन सी हैं, फिर हम एक एक को डिस्कस करेंगे। तो इस प्रकार से आर्टिकल 19 के क्लास वन में, ये क्लास वन है, आर्टिकल 19 के क्लास वन में A B C D E F और जी, ये पहले सात स्वतंत्रताएँ हुआ करती थी और वर्तमान में ये जो एफ है इसको हटा दिया गया है, इसीलिए आपकी छह स्वतंत्रताएँ यहाँ पर रह जाती हैं। तो एक एक करके हम इन छह स्वतंत्रताओं के विषय में पढ़ेंगे। ये स्वतंत्रता का जो अधिकार है इसको संविधान की बैकबोन भी कहा जाता है, रीढ़ रज्जु या मेरु रज्जु, इसको बैकबोन ऑफ the constitution भी कहा जाता है। तो चलिए हम एक एक को डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम पढ़ेंगे वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। देखिए, इसका सा सीधा सा मतलब है कि कुछ भी बोलना, प्रकट करना, अपनी अपनी भावना, अपने विचार को रखना किसी भी तरीके से, चाहे बोल करके, चाहे आप लिख करके, कार्टून बना करके, चित्र बना करके, फिल्म बना करके, मूवी बना करके, किसी भी माध्यम से आप अपने विचारों को प्रकट कर सकते हैं और अपने विचारों को प्रसारित कर सकते हैं। इसका सीधा सा यही मतलब है। फिर सुप्रीम कोर्ट ने समय-समय पर अपने निर्णयों में इसको और ज़्यादा विस्तारित किया है कि वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता में और कौन-कौन सी चीज़ें आ सकती हैं। तो मैक्सिमम कुछ चीज़ों को हम यहाँ पे नोट डाउन करेंगे जहाँ से क्वेश्चन बन सकते हैं। और मेंस में यदि आपको सिर्फ इतने पर ही लिखने को आ जाता है वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता को विस्तारित कीजिए, तो आप इसको पूरा डिटेल में आंसर कर पाएंगे। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं आर्टिकल 19 clause A sub clause A, इसमें कहा गया वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, right to speak and express, यानी कि आप बोल भी सकते हैं और अपना विचार प्रकट भी कर सकते हैं। तो इसमें सुप्रीम कोर्ट ने समय-समय पर बहुत सी चीज़ों को शामिल किया है अपने निर्णयों में कि इस अधिकार के तहत आपको क्या-क्या चीज़ें मिलती हैं। तो हम यहाँ पे नोट करेंगे कि बोलने का अधिकार और अभिव्यक्ति करने का अधिकार का पहले मतलब नोट करें। इसका मतलब ये होता है कि अपना विचार, अपना विचार प्रकट करना, ये हमको अधिकार है, स्वतंत्रता है। किस तरह से आप अपना विचार जो है, अ, बोल करके कर सकते हैं, बोल करके, लिखकर, और भी तमाम माध्यम हो सकते हैं, चित्र बनाकर कर सकते हैं, कार्टून बना सकते हैं, चित्र कार्टून बना सकते हैं, फिल्म बना सकते हैं आदि, और भी अनेक माध्यम हो सकते हैं। किसी भी माध्यम से आप अपने विचार को रखना चाहें तो आप रख सकते हैं। अब इसमें कौन-कौन सी चीज़ें शामिल हैं उनको देखिए। इसमें जो है एक चीज़ शामिल है प्रेस की स्वतंत्रता। प्रेस की स्वतंत्रता, प्रेस की स्वतंत्रता में, अ, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और प्रिंट मीडिया दोनों ही शामिल होते हैं। प्रेस की स्वतंत्रता है, प्रेस अभिव्यक्ति के अंतर्गत ही आता है। अगर व्यक्ति अपने विचार को प्रकट करना चाहता है तो उसके लिए वो पेपर में छाप सकता है, पेपर निकाल सकता है, तो ये अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता ही हुई। इसके बाद देखिए व्यापारिक प्रचार करना, जैसे कि आपकी कोई दुकान है, कोई बिजनेस है, कोई भी आपका कोई कमर्शियल चीज़ है, आप उसका प्रचार करना चाहते हैं, व्यापारिक, अ, प्रचार करना, तो उसके लिए पोस्टर बैनर वगैरह लगाना, ये भी एक अभिव्यक्ति ही है, अपनी बात को रखना। तो यहाँ पर देखिए अपना विचार प्रकट करना तथा प्रसार करना भी इसमें शामिल है। ऐसा नहीं कि सिर्फ आप प्रकट कर सकते हैं, इसमें अपनी बात को आप प्रसार भी कर सकते हैं, फैला सकते हैं, लोगों के बीच में पहुंचा सकते हैं। इसीलिए प्रेस की स्वतंत्रता क्या है? प्रेस की स्वतंत्रता आपको अपने विचार को लोगों के बीच में पहुंचाने का अवसर प्रदान करती है। तो इसके बाद में यहाँ पर शामिल है व्यावसायिक, व्यवसायिक विज्ञापन की स्वतंत्रता, आप व्यवसायिक विज्ञापन भी दे सकते हैं इसके अंतर्गत। अच्छा, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया जो होते हैं वो किसी भी घटना का आंखों देखा हाल सुनाते हैं, जैसे कि संसद के अंदर कार्रवाई हो रही है या कहीं पे कोई कार्य है तो उसका आंखों देखा लाइव प्रसारण करते हैं, उसकी भी स्वतंत्रता इसके अंतर्गत आती है। तो यदि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है कोई, टीवी वगैरह, तो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, मीडिया को लाइव प्रसारण करने की स्वतंत्रता है, ये भी अभिव्यक्ति के अंदर ही आता है। बाकी हमने यहाँ पर दिखा दिया, देखिए फिल्म बनाना, कार्टून बनाना, चित्र बनाना, लिखना, बोलना, किसी भी प्रकार से आप कर सकते हैं। तो अगर बोलने का अधिकार आपका है तो आप चुप भी रह सकते हैं, यानी कि चुप रहने का अधिकार भी इसी में आता है। चुप रहने का अधिकार, चुप रहना जो है वो भी अपने विचार को प्रकट करने का एक तरीका है। तो ये भी अधिकार अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अंतर्गत ही आता है। और बहुत ही लेटेस्ट एक मामला है इंटरनेट का अधिकार। इंटरनेट प्राप्त करने का अधिकार आपका एक मौलिक अधिकार है, जिसको इसी आर्टिकल वन ए के तहत रखा गया है। 2020 से ही इसको सुप्रीम कोर्ट ने एक मौलिक अधिकार के रूप में परिभाषित किया है, क्योंकि और इसको एक और आर्टिकल के तहत रखा गया है, इसको आर्टिकल इसी में भी आएगा, आर्टिकल 19 जी के तहत भी इंटरनेट का अधिकार आ सकता है, क्योंकि पेशा 19 जी जो है, अभी हमने बताया आपको कि इसमें कोई भी जीवन यापन के लिए पेशा अपनाने का अधिकार है। तो यदि मेरा कोई इस प्रकार का बिजनेस है, ऐसा पेशा है जहां पर इंटरनेट एक मौलिक आवश्यकता है, जैसे मैं आपको यूट्यूब पे टीचिंग कर रहा हूं, ये मेरा अपना चुना गया पेशा है, तो इसके लिए इंटरनेट एक अनिवार्य चीज़ है। या फिर कोई साइबर कैफ़े है, या कोई जैसे कि टैक्सी है, या रेलवे बुकिंग सिस्टम है, कोई भी होटल बुकिंग सिस्टम है, तो वो पेशे जो है वो इंटरनेट पर आधारित पेशे हैं। तो हम अगर अपने जीवन के लिए कोई भी पेशा चुन सकते हैं तो हमारा पेशा इंटरनेट पर डिपेंड भी हो सकता है। तो इसीलिए इंटरनेट को एक्सेस करना, प्राप्त करना भी एक मौलिक अधिकार है और ये बिल्कुल लेटेस्ट एक मौलिक अधिकार जोड़ा गया है, इसलिए इस पर अलग से क्वेश्चन आपसे दिया जा सकता है। तो चुप रहने का अधिकार, और इसमें आप नोट करें इंटरनेट, इंटरनेट प्राप्त करने का अधिकार का अधिकार। अभी जम्मू कश्मीर वगैरह में जो इंटरनेट वगैरह बंद किए गए थे, उसी संदर्भ में सुप्रीम कोर्ट ने जो है बाद में एक केस के सिलसिले में यह निर्णय दिया कि इंटरनेट प्राप्त करने का अधिकार भी जो है वो अभी 2020 से ही ये मौलिक अधिकार के रूप में माना जाना चाहिए। और इसमें क्या चीज़ें हो सकती हैं? सरकारी गतिविधियों की जानकारी प्राप्त करना, ये भी इसी के अंतर्गत आएगा, क्योंकि यदि हम अपने विचार को प्रकट करना चाहते हैं तो हमें सरकारी गतिविधियों का जानकारी होना भी चाहिए। तो सरकारी गतिविधियों की जानकारी प्राप्त करना, सरकारी गतिविधियों की जानकारी की जानकारी का अधिकार, ये भी इसी के अंतर्गत आता है। अब देखिए, अगर अपने विचार को प्रकट करने का आपको अधिकार है तो फिर आप उस विचार को प्रकट करने के लिए विरोध प्रदर्शन भी कर सकते हैं, क्योंकि वो भी अभिव्यक्ति का एक तरीका है। मान लेते हैं कि सरकार की किसी योजना के खिलाफ मैं अपना विरोध दिखाना चाहता हूं, तो मैं इन माध्यम से भी कर सकता हूं, मैं विरोध प्रदर्शन भी कर सकता हूं। तो विरोध प्रदर्शन करना भी वाक एवं अभिव्यक्ति के अंतर्गत आता है, लेकिन हड़ताल करना इसके अंतर्गत नहीं आता है। सिर्फ शांतिपूर्वक विरोध प्रदर्शन अगर हम कह करते हैं तो वो जो है अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अंतर्गत ही आता है। तो इसमें अगला हम नोट करेंगे विरोध करना, किसी चीज़ का विरोध प्रदर्शन, ये अधिकार है, लेकिन यहीं पे लिखेंगे लेकिन हड़ताल नहीं कर सकते आप इसके अंतर्गत, हड़ताल नहीं। और यदि कोई सामूहिक बंद का आयोजन किया जा रहा है किसी संस्था या किसी व्यक्ति के द्वारा, तो उस सामूहिक बंद में मैं नहीं शामिल होना चाहता हूं, तो ये मेरा अधिकार है, ये भी अपना मत प्रकट करने का तरीका है। मान लेते हैं कि किसी दल के द्वारा भारत बंद का आयोजन किया जा रहा है और मैं अपना प्रतिष्ठान खोल के रखना चाहता हूं, तो ये वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अंतर्गत उस बंद का विरोध करने का अधिकार बनता है। तो यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं कि आयोजित, अगर कोई आयोजित करके बंद हो रहा है, मैं अपना स्वयं में बंद करना चाहूँ विरोध में तो अलग बात है, आयोजित बंद के विरोध का अधिकार है हमें, मैं विरोध कर सकता हूँ, विरोध का अधिकार है और ये मेरा मौलिक अधिकार है। किसी दल विशेष या किसी भी संगठन विशेष के द्वारा मेरे प्रतिष्ठान को बंद नहीं करवाया जा सकता है। फोन टेपिंग, यहाँ ऊपर लिखे देता हूँ, फोन टेपिंग, फोन टेपिंग के विरुद्ध अधिकार है हमें, विरुद्ध अधिकार यानी कि अगर फोन टेपिंग हो रहा है तो उसका विरुद्ध, उसके विपक्ष में मुझे अधिकार है, मेरा फ़ोन कोई टेप नहीं कर सकता है। तो फ़ोन टेपिंग के विरुद्ध अधिकार हमें प्राप्त है इसी वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के तहत, क्योंकि बोलने का अधिकार मेरा है तो उसको ज़बरदस्ती कोई टेप नहीं कर सकता है। और एक और लिख लें इसमें, ध्वज फहराने का अधिकार, ध्वज फहराने का अधिकार ये वाक एवं अभिव्यक्ति के अंतर्गत आता है। हालांकि ध्वज संहिता के द्वारा भी हमको ये अधिकार मिलता है, लेकिन यहाँ मौलिक अधिकार के तहत भी ध्वज को फहराना अपनी भावना को, अपने विचारों को प्रकट करने का तरीका है, देशभक्ति प्रकट करने का तरीका है। इसीलिए ध्वज फहराने का अधिकार जो है वो हमें आर्टिकल 19 एक के एक क्लाज के तहत मिलता है। और यहाँ चुप रहने का अधिकार, जैसे कि राष्ट्रगान है तो राष्ट्रगान में अगर आप नहीं गा रहे हैं तो चुप रहने का अधिकार आपका अधिकार है। आप चाहें तो उसे गाएं, ना चाहें तो आप उसे ना गाएं। उसमें ये नहीं कहा जाएगा कि आप राष्ट्रगान के सम्मान में आप खड़े तो हैं लेकिन आप उसे गा नहीं रहे हैं। तो यदि आप नहीं गा रहे हैं तो इसमें राष्ट्र का अपमान नहीं माना जाएगा, क्योंकि मैं चुप रहना चाहता हूँ। तो यहाँ पर article 19 clause one sub clause A के तहत आपको छह प्रकार की स्वतंत्र जो वाक एवं अभिव्यक्ति की एक स्वतंत्रता मिली हुई है वो ये है। इसमें और भी चीज़ें शामिल हैं और समय-समय पर शामिल की जाएंगी, लेकिन ये निरपेक्ष नहीं है, एब्सोल्यूट नहीं है। इन पर आर्टिकल 19 के क्लास 2 के तहत, 2 के तहत इस पर जो है युक्त युक्त निर्बंधन लगाए जा सकते हैं। इस पे जो है रीजनेबल प्रतिबंध लगाए जा सकते हैं और उसके लिए 8 ग्राउंड्स दिए गए हैं आर्टिकल 19 2 में, तो उनको भी आपको देखना है। तो ये हो गए वाक एवं अभिव्यक्ति। देखिए इसमें सीधा सा मतलब है कि कोई भी अपना विचार है उसको आप बोल सकते हैं, उसको प्रसारित कर सकते हैं, उसको आप किसी भी तरीके से इन माध्यमों से आप लोगों के बीच में पहुंचा सकते हैं। मीडिया, प्रेस, किताबें निकालना, जैसे कोई कैदी है, जेल में है और वो अपनी पुस्तक को प्रकाशित करना चाहता है तो उसे कोई नहीं रोक सकता है। कैदी भी अपनी पुस्तकें लिख सकते हैं, प्रचारित कर सकते हैं, प्रकाशित भी करवा सकते हैं। अब इस पर जो है प्रतिबंध क्या है, निर्बंधन क्या है, तो इसी के एक आर्टिकल है, आर्टिकल 19 क्लास 2। ये क्या करता है, यह वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पर प्रतिबंध लगाता है के तहत युक्त युक्त रीजनेबल निर्बंधन है, इस पे युक्त युक्त निर्बंधन है। और उसके लिए कौन कौन से आधार हैं, तो 8 आधार हैं, वो देखिए कौन से हैं। एक तो है देश की संप्रभुता, देश की संप्रभुता एवं अखंडता, अगर इस पर मामला आएगा तो आपको इससे वंचित किया जा सकता है।
या फिर राज्य की सुरक्षा, राज्य की सुरक्षा, अगर आपके बोलने और आपके विचार प्रकट करने से राज्य की सुरक्षा खतरे में पड़ रही है तो आपको रोका जा सकता है। विदेश से मैत्री संबंध अगर खराब हो रहे हैं तो भी आपके इस अधिकार पर प्रतिबंध लगाया जा सकता है। विदेश से मैत्री संबंध, आपसे ये अलग से ही क्वेश्चन किया जा सकता है कि वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता को कौन से आधारों पर सीमित किया जा सकता है, यानी इस पर रोक लगाई जा सकती है। आप कहते हैं कि हमें बोलने की आज़ादी है, हम कुछ भी बोलेंगे, लेकिन आठ आधार हैं, अगर इनका उल्लंघन होगा तो राज्य आपके बोलने पर रोक लगा सकता है। देश की संप्रभुता एवं अखंडता खतरे में नहीं पड़नी चाहिए, राज्य की सुरक्षा का मामला नहीं आना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आपको बोलने की स्वतंत्रता है तो देश के सीक्रेट आप किसी को बता दें, छाप दें। देश, अगर विदेश से कोई मैत्री संबंध खराब हो रहे हैं तो भी आपको रोका जा सकता है। नैतिकता एवं आचरण पर भी रोका जा सकता है। नैतिकता एवं आचरण, इससे संबंधी न्यायालय की अगर आप अवमानना कर रहे हैं, न्यायालय की आज्ञा का पालन नहीं कर रहे हैं, तब भी आपको रोका जा सकता है। अवमानना, अगर आप किसी की मानहानि कर रहे हैं, आप किसी को गाली गलौज दे रहे हैं, उसका अपमान कर रहे हैं, तो भी ये आपकी अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता में नहीं आएगा, फिर आपको रोक दिया जाएगा। कितना हो गया? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। लोक व्यवस्था, लोक व्यवस्था, लॉ एंड ऑर्डर जिसको बोल सकते हो आप, लोक व्यवस्था। और एक ग्राउंड और है अपराध उद्दीपन। अगर आप, आपके बोलने से कोई अपराध बढ़ रहा है, उसको आप बढ़ावा दे रहे हैं, उद्दीपन का मतलब है आप भड़का रहे हैं किसी को, तो इन आठ ग्राउंड पे जो है आर्टिकल उन्नीस दो के तहत, ये आर्टिकल उन्नीस क्लास दो में दिए गए हैं आठ चीज़ें कि इनके तहत जो है इसको वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता को प्रतिबंधित किया जा सकता है। तो ये है आपका वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। अब हम देखें आर्टिकल उन्नीस एक का सब क्लास बी क्या कहता है। दूसरी स्वतंत्रता की बात करेंगे। छह स्वतंत्रताएं हैं, हम छह पूरी डिस्कस करेंगे, आर्टिकल उन्नीस को पूरी तरीके से कंप्लीट करेंगे। अब हम देखें आर्टिकल उन्नीस क्लास एक बी। अभी हमने आपको पीछे लिख करके बताया था कि सभा एवं सम्मेलन की स्वतंत्रता, सभा एवं सम्मेलन की स्वतंत्रता, देखिए, किसी भी स्वतंत्रता को आप निरपेक्ष नहीं कह सकते, सभी पे प्रतिबंध लगाए जा सकते हैं, तो उसके लिए भी आर्टिकल है अलग से। तो अब आ गए आर्टिकल 19 क्लास एक सब क्लास बी, यानी बी पार्ट में आ गए सभा एवं सम्मेलन की स्वतंत्रता। अब इसके अंतर्गत आपको क्या मिलता है, इसमें आप क्या-क्या कर सकते हैं? इसमें आप जो है सम्मेलन कर सकते हैं, आप जो है सभा भी कर सकते हैं, आप जो है जुलूस भी निकाल सकते हैं। जुलूस, जुलूस को जो है कहा गया कि ये चलती फिरती सभा है, चलती हुई सभा है। भाई वो भी एक सभा ही है, सड़क पे आप जा रहे हैं, चाहे वो धार्मिक जुलूस हो चाहे आपका कोई अन्य प्रकार का जुलूस हो। हालांकि धार्मिक जुलूस को आपके धार्मिक मौलिक अधिकारों के तहत भी संरक्षण प्राप्त है और यहाँ भी प्राप्त है। तो आप एक जगह बैठ करके सम्मेलन या सभा कर रहे हैं या फिर आप चल फिर करके कर रहे हैं, रैली टाइप का निकाल करके, तो जुलूस उसको बोलते हैं, उसको भी चलती सभा माना गया है। लेकिन इसके लिए एक दो शर्तें हैं, यानी कि ये जो सभा या सम्मेलन है आपका वो हथियारों से लैस नहीं होना चाहिए, यानी बिना हथियार के होना चाहिए। और दूसरी चीज़ है कि इसमें जो है कोई शांति व्यवस्था नहीं बिगड़नी चाहिए, यानी शांतिपूर्वक होना चाहिए। तो ये पूरा आपका दो ग्राउंड्स पे है। ये कैसे होना चाहिए? एक तो बिना हथियार हो, बिना हथियार और शांतिपूर्वक, शांतिपूर्वक, ये दोनों शर्तें जो है फॉलो होनी चाहिए, तो आप सम्मेलन, सभा, जुलूस कर सकते हैं। अब देखिए, इस पे भी प्रतिबंध है, ऐसा नहीं कि आप ये सब कुछ बिना रोक टोक के कर सकते हैं। इस पे दो आधारों पर प्रतिबंध लगाए जा सकते हैं। वो दो आधार कौन से हैं और कहाँ रखे गए हैं, तो उनको रखा गया है आर्टिकल उन्नीस तीन में, आर्टिकल उन्नीस तीन में। और इसमें कहा गया है कि दो आधार हैं, दो आधारों पर प्रतिबंध है, प्रतिबंध लगा सकते हैं। कौन से दो आधार हैं? एक तो है लोक व्यवस्था, अगर आपके इस रैली इत्यादि से, सभा इत्यादि से लोक व्यवस्था बिगड़ रही है, लॉ एवं आर्डर बिगड़ रहा है, तो आपके इस पे सभा पे रोक लगाई जा सकती है। इसीलिए जो है सभाएं, जुलूस इत्यादि करने से पहले आपको परमिशन लेनी पड़ती है, ताकि वो व्यवस्था कर सकें कि लॉ एंड आर्डर ना बिगड़ने पाए। किस उद्देश्य से कर रहे हैं, क्या उसमें करेंगे, ये सब कुछ बताना पड़ता है। दूसरी चीज़ है कि देश की संप्रभुता एवं अखंडता, देश की संप्रभुता एवं अखंडता, आपकी इस चीज़ से इसका भी पालन होना चाहिए। ऐसा ना हो कि देश की अखंडता खतरे में पड़ रही है, आप कुछ ऐसा करने जा रहे हैं। तो इन दो आधारों पर आर्टिकल 19 क्लास थ्री के तहत सम्मेलन सभा जुलूस पर प्रतिबंध भी राज्य लगा सकता है। और आप देखते हैं कि समय समय पर कभी-कभी आप सुनते हैं आईपीसी धारा 144 लागू कर दी जाती है और पाँच या पाँच से अधिक लोगों को जो है इकट्ठा होने पर रोक लगा दी जाती है। तो पाँच से अधिक लोगों को इकट्ठा होने पर रोक का मतलब है कि सभा नहीं कर सकते। भाई पाँच लोग बैठ के मैं सभा करना चाह रहा हूँ, पाँच छः आठ दस लोग, तो उस पर रोक लगा दी गई, तो मेरे इस मौलिक अधिकार का उल्लंघन हुआ कि नहीं हुआ? लेकिन वहाँ पर क्या है, वहाँ पर लोक व्यवस्था या देश की संप्रभुता एवं अखंडता के आधार पर रोक लगाई जा सकती है। जैसे कि धारा 144 इंडियन पिनल कोड धारा 144, इसमें क्या होता है कि पाँच, पाँच लोग प्रतिबंध लगा दिया जाता है कि पाँच लोग से अधिक जो है आप इकट्ठा नहीं हो सकते हैं। तो इसमें कई ग्राउंड्स हैं कि अगर आप मतलब कोई आपराधिक चर्चा करने जा रहे हैं, किसी अ, अ, अवैध कब्जा करने का मामला हो सकता है, या किसी अधिकारी पे आप दबाव बना रहे हैं कि वो अपने कर्तव्यों का निर्वहन ना करे, या फिर आपके इससे गए किसी कानूनी प्रक्रिया का उल्लंघन हो रहा है किसी कानून का, इत्यादि ग्राउंड्स हैं जिनके आधार पर जो है आपको रोका जा सकता है। तो ऐसा आप बताएंगे कि जो हमारी स्वतंत्रताएं हैं आर्टिकल उन्नीस एक में दी गई छह स्वतंत्रताएं, वो निरपेक्ष नहीं है। कभी क्वेश्चन ये इसी तरह अलग से आ सकता है कि क्या आर्टिकल 19 के तहत दी गई छह स्वतंत्रताएं निरपेक्ष हैं, यानी उसको छीना नहीं जा सकता है। तो ऐसा नहीं है। उसमें भी हमने आपको बताया था प्रतिबंध है, और इसमें भी हमने आपको बताया कि आर्टिकल उन्नीस तीन के तहत इसमें भी दो आधारों पर प्रतिबंध लगाया जा सकता है सभा पर। अब तीसरा हम देखते हैं आर्टिकल 19 clause one sub clause C. C में क्या है, तीसरी स्वतंत्रता को देखते हैं और उसको कैसे रोका जा सकता है उसको भी देखेंगे हम। Article 19 clause one sub clause C, इसमें क्या कहा गया, जब आपकी सभा बन गई, देखिए आपने बोला, फिर आपने सभा बना ली, सभा बना ली तो आप वहां पे अब अपना संगठन भी बना सकते हैं। तो संघ या संगठन बनाने की स्वतंत्रता, बनाने की स्वतंत्रता, तो ये जो है अधिकार है, इसके अंतर्गत आप कई चीज़ें बना सकते हैं, जैसे कि आप कोई राजनीतिक दल बना सकते हैं, जैसे कि आप एक कंपनी बना सकते हैं, कोई साझा फर्म बना सकते हैं। और एक संशोधन के द्वारा अभी 2011 में सत्तानवेवां संशोधन करके इसमें सहकारी समितियां बनाने का भी अधिकार जोड़ दिया गया है। तो इसमें पहले क्या-क्या बना सकते हैं, कुछ उदाहरण लिखें। संघ एवं संगठन बनाने का मतलब है कि आप राजनीतिक पार्टी बना सकते हैं, राजनीतिक पार्टी बना सकते हैं। आप जो है साझा फर्म, कोई साझा फर्म बना सकते हैं। हो सकता है कि आप कोई कंपनी बनाना चाहते हैं, कोई कंपनी, कोई संगठन आदि इसमें बना सकते हैं। और अभी जो है सत्तानबवा सत्तानबवा संशोधन किया गया इसमें, संशोधन 2011 में, और इसमें जो है सहकारी समिति, कोऑपरेटिव सोसाइटी, सहकारी समिति बनाने का अधिकार जोड़ा गया। समिति बनाना, इसको जो है इसके अंतर्गत एक मौलिक अधिकार के रूप में रखा गया है आर्टिकल उन्नीस एक सी के तहत। तो ये नाइन्टी सेवेंथ अमेंडमेंट के तहत 2011 में सहकारी समिति बनाने का अधिकार रखा गया है। सहकारी समितियों में अधिकार रहते हैं कि आप इसमें किसी व्यक्ति को भी शामिल कर सकते हैं और जिसको न शामिल करना चाहें तो आप ना शामिल करें। तो राजनीतिक पार्टी इत्यादि बनाना, साझा फर्म है, कंपनी है या किसी अन्य प्रकार का संगठन है, संघ है, ये सब बनाने की स्वतंत्रता हमको यहाँ पर मिलती है। तो क्या यह निरपेक्ष है? यह भी नहीं है। इस पर भी प्रतिबंध लगाया जा सकता है। किन परिस्थितियों में लगाया जा सकता है? तो इसके भी ग्राउंड्स है। और किस आर्टिकल के तहत? तो इसको देखिए आर्टिकल उन्नीस चार के तहत। देखिए यहाँ पर एक में तो ये सब अधिकार दिए ही जा रहे हैं, ये दो के तहत, इसको तीन के तहत, तो इसको चार के तहत। आर्टिकल उन्नीस क्लाज फोर के तहत इस पे जो है प्रतिबंध लगाया जा सकते हैं, प्रतिबंध लगा सकते हैं। कैसे लगा सकते हैं? तो इसके लिए वही ग्राउंड्स हैं जो सभा एवं सम्मेलन में है, वही इसमें दो ग्राउंड्स आप लिख लीजिएगा कि लोक व्यवस्था और जो है भारत की संप्रभुता एवं अखंडता, उन्हीं दो ग्राउंड्स पे इस पे भी प्रतिबंध लगाया जा सकता है। अब बात करते हैं हम, तो ये सब कुछ आप बना सकते हैं, क्लब इत्यादि भी बना सकते हैं, क्लब भी बना सकते हैं आप, कोई क्लब वगैरह देखते हैं आप बनते हैं, तो ये सब हमारा अधिकार है। अब इसके बाद आर्टिकल उन्नीस एक डी पर बात करें। डी, डी क्या कहता है?
अब आपका संगठन बन गया है तो कहीं आप आना जाना चाहेंगे, टहलने घूमना चाहेंगे तो भारत के राज्य क्षेत्र में आप जा सकते। आर्टिकल उन्नीस एक डी ये क्या कहता है? ये कहता है कि निर्बाध, बिना बाधा के निर्बाध संचरण की स्वतंत्रता। इसका मतलब है कि आप कहीं भी आने जाने की स्वतंत्रता रखते हैं। तो क्या ये सिर्फ देश के अंदर लागू है या विदेश में भी लागू है? तो दोनों जगह लागू है। अगर आप पूरे भारत राज्य क्षेत्र में कहीं भी आना जाना चाहें तो आप बिल्कुल बिना बाधा के आ जा सकते हैं, और अगर आप जो है विदेश जाना चाहें तो ये भी आपका मौलिक अधिकार है, आप विदेश जा सकते हैं और वापस अपने देश आ सकते हैं। तो ये जो है देश में, देश में कहीं भी, कहीं भी आने जाने का अधिकार आपको देती है, और विदेश जाने का अधिकार भी इसी में शामिल है। विदेश जाने तथा वापस आने, वापस आने का अधिकार है आपको। अगर आप विदेश जाना चाहते हैं तो सरकार आपको ये नहीं कह सकती है कि आप विदेश नहीं जा सकते हैं। तो ये दोनों देश में और देश के बाहर दोनों जगह पर आपको ये मौलिक अधिकार मिलता है, तो इस पर प्रतिबंध लगाया जा सकता है, और वो आर्टिकल 19 के क्लास 5 के तहत, आर्टिकल 19 क्लास 5 के तहत इस पर रोक लगा सकते हैं। आर्टिकल 19 क्लास 5 इस पर जो है क्या कर सकते हैं, युक्ति युक्त निर्बंधन, प्रतिबंध आप इसको कहेंगे, निर्बंधन शब्द प्रयोग किया गया है, निर्बंधन लगा सकते हैं। अब उसके लिए क्या ग्राउंड्स होंगे, किन आधारों पर? एक तो लोक व्यवस्था अगर बिगड़ रही है, जैसे आप कहीं आ जा रहे हैं तो उसके वजह से अगर लोक व्यवस्था बिगड़ रही है तो आपको रोका जा सकता है। और अनुसूचित जनजातियों के क्षेत्र में उनकी सभ्यता संस्कृति को बचाने के लिए, सुरक्षित रखने के लिए भी आपके ऊपर प्रतिबंध लगाए जा सकते हैं। जैसे असम, मेघालय इत्यादि के जनजातीय क्षेत्रों में जाने से पहले आपको विशेष परमिशन लेनी पड़ती है। तो इसके दो ग्राउंड्स हैं, एक तो लोकहित में, अगर कोई लोकहित का मामला है तो सरकार आपके आवागमन पे प्रतिबंध लगा सकती है, और दूसरा जो है अनुसूचित जनजाति जनजाति संरक्षण में। इस मामले में भी आपको किसी क्षेत्र में जाने से रोका जा सकता है। तो इस तरह से दो आधारों पर आर्टिकल पंद्रह पाँच उन्नीस पाँच के तहत जो है आपके ऊपर आवागमन पे रोक भी लगाई जा सकती है। और सुप्रीम कोर्ट ने विभिन्न निर्णयों में बहुत से निर्णय इस संबंध में दिए हैं, जैसे कि वैश्याओं के आवागमन पर राज्य जो है उचित परिस्थितियों पर रोक भी लगा सकती है। एड्स पीड़ित के लिए सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि एड्स पीड़ित पर जो है कहीं भी आने जाने पर रोक नहीं हो सकती है। तो इस तरह से कई केस आए और समय समय पर सुप्रीम कोर्ट देता रहता है निर्णय इस प्रकार के। लेकिन मोटे तौर से कहें तो आपको देश में कहीं भी आने जाने की स्वतंत्रता है, विदेश में जाने के और वापस आने का भी अधिकार आप रखते हैं। लेकिन लोकहित में और अनुसूचित जनजातियों के संरक्षण के संदर्भ में आपको रोका जा सकता है, जैसे असम और मेघालय उधर के क्षेत्रों में जहाँ पर जनजातीय क्षेत्र है, उन क्षेत्रों में जाने से पहले आपको विशेष परमिशन लेनी पड़ती है। तो आर्टिकल उन्नीस पाँच के तहत ये प्रतिबंध लगाए जाते हैं। अब हम बात करते हैं आर्टिकल उन्नीस एक ई की। अगला इसके बाद जो अधिकार आता है, आर्टिकल उन्नीस क्लाज एक ही है। देखिए सब आर्टिकल उन्नीस क्लाज वन में ही रखे गए हैं, ए बी सी डी। अब आ गए हम ई पे। तो ई में क्या कहा गया है, तो देखिए सबसे पहले आपने बोलना शुरू किया तो आपने सभा की, सभा में जाकर के आपने बोला, उसके बाद में आपके बोलने से लोग प्रभावित हो गए तो आपने संगठन बना लिया। संगठन बनाने के बाद में आपने कहा चलिए पूरे देश में घूमते हैं, फिर आप निर्बाध संचरण करने लगे। तो अब जब पूरे देश में घूमेंगे तो फिर क्या घूमते ही रहेंगे, आप रुकेंगे भी, आप निवास भी करेंगे, कुछ लोगों को अच्छा लगेगा तो वहाँ बस भी जाएंगे परमानेंट। तो अगला जो अधिकार आपका है वो है देश में कहीं भी बसने और रहने का अधिकार। देश में कहीं भी रहने एवं बसने का अधिकार, बसने का अधिकार। तो इसमें दोनों चीज़ें शामिल हैं। आप इसमें रह भी सकते हैं, यानी कि रहना अस्थाई भी हो सकता है और आपका बसना हो सकता है, यानी कि आप स्थायी तरीके से वहाँ पर रह सकते हैं। तो ये दोनों ही अधिकार आपको मिलते हैं। अब इस पे भी प्रतिबंध है, जैसा कि आर्टिकल अभी ऊपर वाले में निर्बाध संचरण पे प्रतिबंध थे, बिल्कुल उसी तरीके से इस पर भी प्रतिबंध लगाए गए हैं। तो बिल्कुल सेम वही रहेगा कि यहाँ भी लोकहित में और जनजातियों के संरक्षण के संदर्भ में उनके क्षेत्रों पर आपको घर इत्यादि बनाने से, परमानेंट रुकने से रोका जा सकता है जहाँ जनजाति क्षेत्र हो। तो इस तरह से आर्टिकल एक का जो ई पार्ट है वो इस तरह कहीं भी आपको रहने और बसने की स्वतंत्रता देता है। अब इसके बाद में जो अगला आर्टिकल, देखिए आपका अगला अधिकार जो आ जाता है वो है आर्टिकल उन्नीस एक जी। अब देखिए एफ बीच में गायब हो गया, तो एफ कहाँ चला गया? एफ हमने बताया कि चवालीसवें संविधान संशोधन 1978 द्वारा रिमूव कर दिया संपत्ति का अधिकार। तो अब जी पे आ गए, article one, article nineteen one G. तो इसमें क्या है, आप इसको ऐसे ही समझें। पहले आपने बोला, सम्मेलन बनाया, संगठन बनाया, घूमने गए, वहाँ रहने लगे। अब आपको कुछ पेशा धंधा की जरूरत पड़ेगी, वहाँ रह रहे हैं तो जीविकोपार्जन के लिए आपको कोई ना कोई पेशा करना पड़ेगा। तो इसमें कहा गया है कि जीविकोपार्जन के लिए, जीवन चलाने के लिए, जीविकोपार्जन हेतु कोई भी पेशा करने का अधिकार, कोई भी वृत्ति, पेशा को कहते हैं वृत्ति, ब्रैकेट में आप पेशा लिख लें, का अधिकार, चुनने का अधिकार है आपको। तो इसको लिखने के अलग से ज़रूरत ही नहीं है, आप कोई भी अपना पेशा चुन सकते हैं, जो भी आप करना चाहें। आप बढ़ई बनना चाहें, आप लोहार बनना चाहें, आप सोनार बनना चाहें, आप दुकान खोलना चाहें, आप फैक्ट्री खोलना चाहें, आप डॉक्टर बनना चाहें, इंजीनियर बनना चाहें, आप कुछ भी करना चाहें, आप अपने मनपसंद पेशा चुन सकते हैं। तो इसमें भी कुछ प्रतिबंध है, इस पे भी युक्त युक्त प्रतिबंध है और उसके दो बड़े आधार हैं। तो इस पर भी जो है, इसको अगर आप लिख लें तो आप कह सकते हैं कि कोई भी पेशा करने का अधिकार है, ये करने का अधिकार है, आप कोई भी चुन सकते हैं, आपको बाध्य नहीं किया जाएगा कि आप यही काम करें। कोई आपसे ये नहीं कह सकता है कि आप खेती ही करो या आप जो है डेयरी ही खोलो या आप यही काम करो, दुकान ही खोलो। आपका जो मनपसंद हो काम वो आप कर सकते हैं, लेकिन इस पे कुछ प्रतिबंध हैं। इस पे जो है युक्ति युक्त, देखिए ये युक्ति युक्त का मतलब है रीजनेबल, ऐसा नहीं मनमाने तरीके से आपको प्रतिबंधित किया जाएगा, उसका कोई रीजन होना चाहिए, कोई कारण होना चाहिए। तो युक्ति युक्त इस पे निर्बंधन हो सकते हैं, निर्बंधन, और उसके दो ग्राउंड्स हैं, उसके दो आधार हैं। पहला तो आपसे ये कहा जा सकता है कि कुछ पेशों के लिए तकनीकी या व्यावसायिक योग्यता होना जरूरी है, तो वो आप तभी कर सकते हैं। यानी कि कुछ वृत्तियों के लिए या पेशों के लिए, कुछ पेशों के लिए तकनीकी योग्यता लगाई जा सकती है। जैसे कि डॉक्टर है, तो डॉक्टर होने के लिए आपको एक योग्यता हासिल करनी पड़ेगी। ऐसा नहीं होगा कि आप इस आर्टिकल के आधार पर आप कहें कि जीविकोपार्जन के लिए मुझे कोई भी पेशा चुनने का अधिकार है, तो कल से मेरे इस रूम में मैं आपको पढ़ाऊँगा नहीं, मैं यहाँ पर डॉक्टर बन के बैठूँगा और कल से मैं मरीज़ देखूँगा, इलाज करना शुरू कर दूँगा। तो डॉक्टर बनने के लिए आपको एक डिग्री चाहिए, एक प्रशिक्षण चाहिए, तकनीकी प्रशिक्षण चाहिए। तो उस तरह से बहुत से ऐसे कार्य हैं जिनके लिए विशेष डिग्री की ज़रूरत होती है, तो आपको वहाँ पर प्रतिबंधित किया जा सकता है। हाँ, उस योग्यता को हासिल करने के बाद में आप कर सकते हैं। और दूसरी चीज़ ये है कि कोई कल को मेरे पास बहुत से पैसे आ जाए और मैं कहूँ कि अब मैं अपनी रेलवे लाइन बिछाऊँगा, मैं अपने शहर से राजधानी तक के लिए रेलवे लाइन अपनी खुद की बिछाऊँगा, रेलवे लाइन चलाऊँगा, तो ऐसा भी नहीं है। कुछ व्यवसाय, उद्योग इत्यादि पर सरकार एकाधिकार रख सकती है, यानी राज्य उसको संचालित कर सकती है और आपको करने से रोक सकती है। तो ऐसा इसमें पहले से ही कहा गया है कि राज्य कुछ व्यापार, उद्योग, सेवा स्वयं जारी रख सकती है, उस पर उसका अधिकार रहेगा, स्वयं जारी रख सकती है। हो सकता है कि राज्य वो आपको ना करने दे। जैसे भारत में देखिए रेलवे जो है, रेलवे प्राइवेट नहीं आप बिछा सकते हैं क्योंकि उस पर मोनोपोली है सेंट्रल गवर्नमेंट। तो राज्य कुछ व्यापार या उद्योग या सेवा सर्विस स्वयं जारी रख सकती है और अन्य व्यक्तियों को प्रतिबंधित किया जा सकता है। अब इसमें देखिए कुछ ऐसे भी होते हैं जिसके लिए विशेष तकनीकी योग्यता की ज़रूरत होती है, कुछ के लिए विशेष लाइसेंस भी दिए जा सकते हैं और आ, सरकार प्रतिबंध लगा सकती है कि यदि आपका पेशा खतरनाक है या गैर कानूनी है। ऐसा नहीं होगा कि मुझे कह दिया जाए कि मुझे कोई भी पेशा करने की स्वतंत्रता है तो मैं कुछ ऐसा करने लगूं जो कानून की नज़र में ठीक ना हो या अत्यधिक खतरनाक हो, तो ऐसा भी नहीं है क्योंकि वहाँ पर अन्य लोगों को भी खतरा हो सकता है। लेकिन विशेष परिस्थितियों में सरकार अनुमति दे करके, जैसे एक बारूद की फैक्ट्री लगाना, पटाखे की फैक्ट्री लगाना, इस तरह के खतरनाक व्यवसाय जो होते हैं, कोई विशेष खतरनाक केमिकल बनाने का कारखाना लगाना, तो इस तरह के लिए विशेष परमिशन के साथ खोले जा सकते हैं। और कुछ प्रतिबंधित हैं, जैसे छोटे बच्चों से काम करवाने का कुछ हम खोल लें तो वो प्रतिबंधित है क्योंकि हम उसमें कई आर्टिकल आ जाएंगे। यहाँ पर भी प्रतिबंध है और आर्टिकल है जो शोषण के विरुद्ध अधिकार, उसके तहत भी प्रतिबंधित है, तो वैसा व्यवसाय भी मैं नहीं कर सकता हूँ। या फिर देह व्यापार हो गया, मानव व्यापार हो गया, इस तरह के व्यापारों के लिए विशेष प्रावधान है, तो इस तरह का प्रतिबंधित भी है और कुछ के लिए विशेष परमिशन की ज़रूरत होती है। तो युक्त युक्त निर्बंधन कर सकते हैं, पेशा आप चुन सकते हैं कोई, लेकिन शर्तों के साथ करेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर आप क्या देख रहे हैं कि आर्टिकल 19 एक के तहत आपको छह स्वतंत्रताएँ दी गई हैं। तो छह स्वतंत्रताएँ आपको मिलती हैं, लेकिन वो निरपेक्ष नहीं है, यानी एब्सोल्यूट नहीं है, उन पर युक्त युक्त प्रतिबंध लगाए जा सकते हैं। तो इस प्रकार से हमने आर्टिकल 19 को समझ लिया है स्वतंत्रता का। इसके बाद हम अगले आर्टिकल्स को नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। तो मिलते हैं एक और बेहतर क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।